मोदी जी हवा है।
भाजपा की। तो उस हवा के डर से लोग टिकट वापस
जब पता हो हारेगा तो सब लोग नहीं लड़ सकते ना। कुछ लोग होते हैं जिन्हें लड़ना ही है, हार के भी पता है कि भाई हारेंगे तो कम से कम नाम हो जाएगा। ऐसा थोड़ा हो जीतने के लिए, सपा यहाँ जीतने के लिए नहीं लड़ रही है।
मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरनगर में तो ऐसे हालात नहीं।
आप दो एक दिन और घूम लो, पता लग जाए कैसे हालात हैं।
यहाँ के आपके अपोजिशन के कैंडिडेट भी अपने टिकट वापस करना चाहते हैं।
नहीं, मैं ये मैं बिल्कुल नहीं कह रहा, मैं ऐसा कोई शब्द नहीं कहा।
आप ये कह रहे हैं।
<laughs> आप इस बात पे पीछा हालात जो है, मैं वो बताया हालात के बारे
विपक्ष कह रहा है कि संजीव बालियान का चुनाव खत्म होने पे आ गया। कहीं एक एक आध गाँव में आपके ऊपर गाड़ियों में हमला हमला भी हो गया तो उसको भी एक इश्यू बनाया गया कि लोग अब नाराज़ बहुत हैं आपसे।
हाँ एक गाँव है मड़, खतौली के पास है। वहाँ हमला, बहुत बड़ा हमला हुआ। करीब पंद्रह गाड़ियाँ बिल्कुल तोड़ दी गई। इंटरलॉक टाइल्स छत से बजाई गई। कई कार्यकर्ता घायल हुए। लेकिन भगवान का शुक्र है कि जान बच गई। अगर किसी के सर पर लग जाती तो वो जाती।
कौन लोग थे वो?
अब ये नहीं पता, नाराज़ आदमी होगा तो खिलाफ वोट देगा। नाराज़ भी आदमी होगा तो ईंट मारेगा। ऐसा तो मुझे पिछली बार भी मेरे से साढ़े पाँच लाख से ज़्यादा मुझे वोट नहीं दी। तो क्या साढ़े पाँच लाख मुझे ईंट मारे? या किसी विपक्ष को नहीं मिलती तो वो ईंट मारे एक दूसरे का? वो नाराज़ है तो वोट नहीं देता आदमी। ईंट थोड़ा
कौन लोग थे वो? किस लिए इस तरह का हमला किया?
ये एक राजनीतिक साजिश थी। युवा थे कुछ जिन्हें किया था। मैंने मुकदमा दर्ज नहीं कराया। मैंने कहा भाई जिसके ऊपर मुकदमा दर्ज होगा उसका ज़िंदगी खराब हो जाएगी। क्योंकि वो तो युवा है, उन्हें कहीं ना कहीं किसी ने जो असली है सूत्रधार, जो शिखंडी है पर्दे के पीछे, वो शिखंडी सामने आना चाहिए। युवाओं की कोई यही तो मुझे पता करना शिखंडी कौन है, जो शिखंडी होता है जो दूसरे कंधे पर रखे करे।
ये शिखंडी है कौन?
तो उन बच्चों को कोई वो कर रहा है सामने तो शिखंडी होगा ना कोई पीछे। तो मैंने पुलिस को भी कहा है भाई उसका पहचान बता दीजिए, कौन है आदमी पीछे जो पर्दे के पीछे जिसने इस काम को किया है। मुझे कोई पुलिस कार्रवाई नहीं करानी, उस पर भी नहीं करानी, लेकिन जनता के सामने उसका चेहरा आ जाए कि ये व्यक्ति इतना घृणित काम कर सकता है कि जिसमें किसी की जान जा सके। ये जान लेने का प्रयास था। तो मैं नहीं समझता ये किसी की नाराज़गी से जुड़ा हुआ मामला था, साजिश थी।
मुजफ्फरनगर में तो कभी ऐसे लड़ाई झगड़े वाले अब मैंने माहौल देखा नहीं।
नहीं, पूरे पश्चिम उत्तर प्रदेश में पहली घटना है। कभी भी किसी के साथ, ये गाँव है जहाँ किसी दूसरी पार्टी को एक वोट नहीं मिलती, तो इसका मतलब ये कोई विपक्ष का उम्मीदवार आएगा तो उसकी ईंट थोड़ा मारेंगे, ऐसा नहीं होता। और वो गाँव तो होता जहाँ सौ परसेंट वोट हमेशा मुझे मिली है, भारतीय जनता पार्टी को मिली है। तो ये कुछ लोग हैं जो साजिश से रचते रहते हैं।
बालियान साहब, आपका रिश्ता अमेठी और रायबरेली से बड़ा गहरा है। मैं, मैंने देखा 2019 के चुनाव में आप करीब एक पंद्रह मही, पंद्रह दिन, बीस दिन आप अमेठी में रहे और रायबरेली, अमेठी दोनों सीटों पर कोऑर्डिनेशन का काम करते रहे। कांग्रेस ने अभी दोनों सीटों पर कैंडिडेट नहीं दिया। इसके पीछे क्या रणनीति? उनके पास कैंडिडेट नहीं है या कुछ अलग रणनीति है या क्या प्लानिंग देखते हैं आप?
कोई प्लानिंग नहीं है, लड़ने की हिम्मत नहीं है। सोनिया जी तो चली गई राजस्थान और राहुल जी चले गए वायनाड।
अगर आप सच पूछो, अगर राहुल गांधी को ये होता कि मैं जीत सकता हूँ तो वायनाड नहीं अमेठी लड़ते। पता है कि जो हालात है,
पहले से उन्होंने मान चुके हैं कि अमेठी और रायबरेली से वो हार रहे हैं।
ये तो सच है, अगर तो नहीं तो क्यों ना लड़ते?
लेकिन रायबरेली तो उनकी परंपरागत सीट है, सोनिया गांधी अभी भी थोड़े दिन पहले तक वहाँ से सांसद थी।
थी इस बार हो सकता है परिस्थितियाँ ना हो। मैंने सुना वो बीमार भी हैं तो उनके बारे में बुज़ुर्ग है, मुझे कोई बात ऐसी नहीं कहनी चाहिए, हो सकता है वो बीमार हो, लेकिन राहुल गांधी की तो तय है कि वायनाड भागे हैं।
मतलब डर के भाग गए।
नहीं तो क्यों गए हैं वायनाड? और कोई रिश्तेदारी है वहाँ पे वायनाड में, वहीं से लड़ना है? अरे भाई अमेठी थे इतने सालों से आपकी सीट है तो यहीं रहना चाहिए था। तो इसका मतलब हालात खराब है, इसका मतलब ये है।
लेकिन अगर प्रियंका गांधी या रॉबर्ट वाड्रा आते हैं तो आपको लगता है कि थोड़ा सा टफ फाइट होगी?
वाड्रा साहब को भिजवा दो, ठीक रहेंगे, उन्हें भिजवाओ, मैं वहीं हूँ, मेरा चुनाव उन्नीस को हो जाएगा और वहाँ उन्नीस अप्रैल का चुनाव है, तो एक महीना अमेठी रहूँगा। वाड्रा साहब को भिजवाओ, उनके साथ मजा आएगा चुनाव लड़ने में,
वाड्रा साहब अगर चुनाव लड़ते मजा आएगा।
पूरा मजा आएगा जी, लगेगा हम रोज मिलेंगे ना फिर।
<laughs> मजाक कर रहे हैं या सीरियसली कोई?
सीरियसली कर रहा हूँ आपको, वाड्रा साहब को आ जाए अमेठी।
और अगर प्रियंका गांधी आती है?
देखिए स्वागत है, कोई हमसे पूछ के तो आएगी नहीं, हम मना करेंगे तो भी आएगी, तो जो आए उसका स्वागत है। चुनाव है, चुनाव लड़ेंगे।
एक अंतिम सवाल फाइनली, मैं चूँकि आप लोग 400 पार का नारा दे रहे हैं तो मुजफ्फरनगर शामिल है ना उसमें?
सौ प्रतिशत और बड़े अंतर के साथ। गाँव में रहता हूँ, लोगों को जानता हूँ, चेहरे पढ़ सकता हूँ क्या स्थिति है। बहुत बड़ी जीत होगी मुजफ्फरनगर में इस बार। मुजफ्फरनगर में ज्यादातर पश्चिम उत्तर प्रदेश से बड़ी जीत होगी, आप देखना। जो माहौल है वो अलग है। हमने उन्नीस का भी देखा है, हमने चौदह का भी देखा है और हम चौबीस का भी देख रहे हैं। लोग मान चुके हैं मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री। अलग ही वो है। किसी विपक्ष का जो है रास्ते में, कोई रास्ते में अगर विपक्ष का नेता मिलता है तो एक बात पूछना, कहना प्रधानमंत्री कौन बनेगा, तो यार बनेंगे तो मोदी जी।
कोई कंपटीशन नहीं।
तो जब ये हालात हों तो फिर क्या दिक्कत है।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। संजीव बालियान जी थे। हम लोग इस समय मुजफ्फरनगर में हैं, लगातार लोगों पूरे क्षेत्र में घूम टहल रहे हैं।
हमारे कार्यक्रम।
और देखिए घर से लाया हुआ टिफिन भी खुल गया है, तो घर का ही खाना खा रहे हैं क्या?
हाँ जी,
तो बाहर का खाना बंद है?
नहीं नहीं, बाहर का भी खा लें, घर का भी खा लें। पानी और दे दो भाई, देखो प्याज काट लें,
देखिए, अच्छा ये काटने उटने का सब सारा सारा
खुद ही साथ रखते हैं सारा सारा सामान खुद ही। देखो
ये ये किसान नेता, जाट नेता की यही खासियत है, घर से भोजन लेके चलना, खुद खाना खुद काटना।
सबका खाना साथ चलता है।
अच्छा, सबका खाना साथ।
हम कई से लोग हैं जो साथ हैं, सबने खाना साथ होगा। सुबह खाना बन के सबका गाड़ियों में रखा जा, जहाँ जिसे समय लगे सब खाना साथ में खा लें।
ऐसा रूटीन क्या रहता है पूरे दिन?
सुबह मैं घर से निकल जाता हूँ नौ बजे, और नौ बजे के बाद रात के घर पहुंचता हूँ बारह से एक बजे के बीच में।
रोज यही है। और ये रूटीन अभी नहीं है, ये बारह महीने ये रूटीन है। कभी भी चुनाव से अगले दिन, चुनाव से अगले दिन भी आप मुझे ऐसे ही पाओगे कहीं ना कहीं किसी गांव में बैठा हुआ।
पिछले दस साल का रूटीन।
ऐसा कोई दिन नहीं है कि कोई छुट्टी नहीं है। दिल्ली हूँ मीटिंग में, दिल्ली में जितना रहता हूँ आपसे बेहतर कौन जानता है। <laughs>
संजीव बालियान जी वैसे भी मस्त मौला आदमी है, व्यक्ति देखने में ही सब लोग गांव के जीत, अब यहाँ जीतपुर गांव में ही जिस तरह का समर्थन हम लोगों ने देखा, इससे साफ कहा जा सकता है कि मुजफ्फरनगर सीट में कंपटीशन थोड़ा कम है। कैमरामैन निखिल के साथ नीरज पांडे, ABP news, मुजफ्फरनगर।